लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अजयत वाके ांवेट्ट्रा लिएाशन स क्राइब ही टे अस करें हुआएएएएएएएएएएएएएएएऑ खबरदार जो किसी ने इसे हाथ लगाने की हिम्मत की, इसे मेरी गोली लगी है, ये मेरा शिकार है, तुम्हारी गोली से तो चुहा भी नी मरेगा, ये शेर है शेर, समझे, देखो सेंगर, मुझे मत ललकारो, मैं जुबान से नहीं, बंदूग से बात करता हूँ. तुम बंदूग से बात करते हो, और मैं फैसला हूँ। इस पवित्त तलवार की सौगंत, जब तक वहत्यार जंदा है, हमारे लिए पानी की एक बून भी पेना हराम है। फिर विजय, कभी ने, तैने मौत तुझा बुला रही है, बाहरा! अपने बाप से जाके बोल, कि वह बाहर आए और हमसे ठक लें। सेंगर, मेरे पिता जी की तभीयत बहुत नाजुक है, जब चाप यहां से चले जाओ। हम जाने के लिए नहीं, तेरे बाप को मौत के खाट उतारने के लिए आये है। के लिए जाओ। लड़ार दो रखी है चोटे सरकार चोटे सरकार बड़े मालक का स्वरग्वास हो गया मैं ये दल्वार तुम्हारे सीने के पार कर सकता हूँ लेकिन इस मौके पर मैं अपने हाथ खून से नहीं रंग ना चाहता याद रखो अगर आज के बाद तुम्हारे खानदान का कोई भी आदमी इस इलाके में दिखाई दिया तो मैं उससे जिन्दानी छोड़ूगा दबाओ जाओ यहांसे दबाओ जाओ यहांसे जित्री कि अंपने हाँ कि यहांसे हाँ कि ऐसे बाद खुम्हांस हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है डाडी युनो आप दुनिया के सबसे अच्छे डाडी है और तुम भी तो दुनिया के सबसे अच्छी लाडली हो डाडी है मेरे बश्रे का गिफ्ट है क्या बड़े गिफ्ट समझ ले चाहे बाप की अपनी बेटी के लिए दुआ अरे अरे यह क्या कर रहे यह एक मिला ठैर तो सही तू अभी इसकी सवारी मत कर पहले बाकाइदा इसकी ट्रेनिंग तो होने दे बड़ा सरकश और मुजोर बोड़ा है ओहो डैडी डोंट वारी नफिं इस गौन तो हपन तो में आट अल दुर्गा तु बहुत जिद्धी है दुर्गा ख़जाओ माँ डैडी पी दुर्गा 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 मुझा बचाओ पॉपॉ दुर्गा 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 देखिए और मुज़ए में देखिए मेंड़ा है जो तो जो यूख और सुदरी ज रखिए और हे जला है आपके शुक्रिया अदा करके मैं आपके एहसान को मामूली नहीं बनाऊंगी। शुक्रिया किस बात का। एहसान तो मुझे पर किया उपरवाले ने। जो यह हसीन इतफाक अदा करके मानो मुझे को जान बख्षती है। आगे ही तुम। दैदी, आज अकर ही नहीं मिलते न, तो समझ लीजिए आपकी बेटी इस वक्त इस दुनिया में नहीं होती। कैसी यह शुब बाते कर दी हो आज के शुब दिन। आए। चलिए। आखर हुआ क्या। हुआ यह ठाकुर साथ, हम दोनों की मुलाकात होनी थी, हो गई। और आप तो अच्छी तरह से समझते हैं कि जो चीज होनी है बैटी। उसको पेश करने का उसका अपने एक अंदास है। और यह उस अंदास को सत समझ कर, हमार इस मुलाकात को नजर अंदास कर रही है। उफ। आपसे तो बात करना बहुत ही मुश्किल है। डादी, इनसे मिले यह हैं। कुवर भवर सिंग डांगा। अरे, आप इने जालते हैं। यह तुम्हारे डांगा अंकल मरहूम के साफजादे हैं। अपनी एस्टेट का कारूबार संभालने के लिए, अब यह यहीं रहने लगे। कुमर साथ, जो कुछ भी हुआ, मैं उसके लिए आपका बहुत बहुत शुकर गजार हूँ। कुमर देखा, आज भी रात कुमान ने, दिश्मन राजय को जहां से माला ला। बबलू, तुमने फिर मार काट का खेल चुरू कर दिया। पताजी, आप इसे समझाते क्यों नहीं। सारा दिन बंदुक से खेलता रहता है। इसके पास और भी तो खेलो ने है। सदा सुहागन रहो। बहु, लगता है तुम पर अपने पती के शांती बात का असर पढ़ गया है। वरना तुम तो अच्छी तरह जानती हो कि राजपूर तो बच्पन से ही बंदूक और तलवार से खेलता है। जमाना बदल गया पताजी, लेकिन आपके ख्यालात नहीं बदले। बरखुरणार, हमारे ख्यालात कोई गर्गित नहीं, जो मौका देखती है अपना रंग बदल में। रंग तो खुद्रत भी बदल के ये फिताजी। देखा बहु, ज्यादा पढ़ने का यही नतीजा है। याने बात अभी शुरू हुई नहीं, बहस शुरू हो जाती है। अरे, ये विशाल इस वक कहा जा रहा है। जै को देखनी जा रहे हैं। सुबह से फाम पे गया है, दूपर को खाना खाने भी नहीं लौटा। उसके लड़ने जगरने की आदत है न, इसलिए फिकर हो रही है। बहु, तुम खामखा जै की फिकर न करो। वो अपने भाई की तरह जिंदीगी के मसलों को किताबी नजरिये से नहीं सुलजाता। ताकत के लाठी से सलजाता है ताके साब भी मर जाये और लाठी विदा तूटे। शाब, ये ट्रक तो इस रेजिस्टर में दड़ नहीं है। इधर आप। जी साब। जानता नहीं, मैं यहां का मैनेजर हूँ और तू सर्फ चौकीदार। जा केट खोल। शाब, आपको मैनेजर बने 20 दिन हुए हैं और मुझे यहां 20 साल हो गये हैं। आप नहीं जानते हमारे मालिक लोग बहुत सकत हैं। अरे सुन तो, घबरा मत, मालिकों को कुछ पता नहीं चलेगा। ले। नहीं साब, अपने पास रखो। मैं नहीं लूगा, मुझे पाप नहीं होगा। अरे साब, आप न खोल यह मैं बोलता हूँ। ओय हाथे। मैं कहता हूँ मर्द खोलो इसे। खाट। अरे साब हँग अच़ और हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है नमख्राम कमीने चोडी करता है हां क्या इसलिए तो निमर से नाकली की भिक बंगे दैए मैं तुझे जिन्दाने छोड़ूगा बस भी करो अब मार डालोगे क्या भाई आप नहीं जानते यह लखणियों की चोडी करता है अरे जाने भी दो से बहुत पीट चुके हो चलो और फिर चोरी की सजा मौत नहीं होती भाई आप तो सच पूछिए ना तो किताबों ने आपको ज़रूर से जादा ही रहंदल बना दिया है तू भी लेक्टे देने लग गया है पिता जी तो वैसे मुझे देखकर लेक्टे देना शुरू कर देते हैं चल चल बैठ शाब पाज इधर भी एले से लो पिता जी आशिरवाद दीजिए जीते रहो समझ में नहीं आता इतना पढ़लिक कर क्या करोगे है चलता हूँ अच्छ झीदो जल्दी कीजी देर हो रही है आरहन भाई आरहन शहें इत मीझे एं टिरको वाई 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 बाई वाई बाबलू चला तो कि अथ कि खना आंता चला जीए ड़ा हिसाथ सलॉड हो चलता नहीं आूबार तो कर देखता हूं अरे भाई क्या है तेरे को आराम से चला अभी ट्रेंड शूटने में बहुत नहीं है अरे भाई स्टेशन बहुत दूर है और तैम भी कितना कम है अपने पास तो आइसता करता है या मैं अब क्या हुआ अब क्या हुआ ओ टोको हो गए ना गड़ी खराब है क कै मैं माई मजाग ने करा मैं चुछह कह रहाई है अरे भाई क्या कर गडोड़ कर लगता त्यश्य였습니다 के हमारी तक्राब सुन के ये जीप एव है अपना खयाल रखना और देख अधमाशी मत करना छोड़ी पॉट घॉट अपना अपना आपना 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 झाल रखना आपना नवाल से अवार्ण पॉट अरे हटते क्यों नहीं? ए मिस्टर, सुनाई नहीं देता, कब से होन बजा रही हूँ मैं? इन गधों को देखकर मैं ये तो समझ गई कि तुम कौन हो, लेकिन अकल के साथ साथ क्या कानों के भी बैरे हो जो रास्ता नहीं छोड़ते हैं? या तुम ये समझते हो कि ये सड़क तुम्हारे परदादा ने बनवाई थी? भाईवा, आपके सामान ये ग्यान यानि के जेनरल लॉलेज की तारीफ करनी होगी. आपको कैसे पता चला कि ये सड़क मेरे परदादा ने बनवाई थी? मैं कहती हूँ, फोरण अपनी खटारा को किनारे लगाओ, वरना ऐसा मजा चकाऊंगी, कि तुम्हें खुद में और इन गधों में कोई फर्क नहीं महसूस होगा. शुक्रिया, कम से कम आपको इन में और मुझ में कोई फर्क तो नजर आया. मुझे तो इन में और आप में कोई दरसल बात यह है कि अगर मैं इनसे कुछ कहूँगा, तो यह समझेंगे नहीं. और मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप इनसे कुछ कहूँगी न, तो यह आपकी बात को समझेंगे भी और मानेंगे भी. आखिर अपने बुजर्ग रिष्टेदार की बात को कोई डाल सकता है क्या? यू इडियट, तुमने मुझे इन गधों का रिष्टेदार बनाए है, तो देखो, इन गधों के साथ साथ में तुम्हारी क्या हलत बनाती हूँ? क्या हलत बनाएगी? क्या है? देख लूँगा तुझे, सलिक गद है किसी बैचारे का उल्लू बनाकर आपको बहुत असी हा रही है नहीं, उल्लू बनाकर नहीं जनाब गदे भगाकर यह क्या, आप तो हाथ नहीं जा रहे हैं जानते हैं, स्कॉल क्या हो गया है नाइन लव मुझे लब पोइंच सहानने बहुत मज़ा आता है अल्ल बेस्ट, तैन लव एलेवन लव रुक जाईए, आज अचालक इस टेबल के नीचे घुसकर मुझे लगता है, जैसे मेरा बचपन लौट आया हो आप जानते हैं, जब मैं बची थी ना तो इसी तरह टेबल और कुर्सियों के नीचे घुसकर गुड़े-गुड़ी की शादी का खेल खेला करती थी और डाड़ी कहा करते थे, कि अब देखिए, वक्त किती जल्दी गोजर गया कभी सोचती हो कि अगर मेरी शादी हो जाएगी तो डाड़ी कितने अकेले हो जाएगे कितने अच्छे हैं मेरे डाड़ी आप सोच रहे होंगे कैसी पागल लड़की है ये अपनी शादी की बात खुद कर रही है लेकिन आप से क्या चुपाना नजाने क्यों आप से अपनी बात कहना बहुत अच्छा लगता है मुझे ये क्या है ओ, ये तावीज मेरे लिए बहुत लग्की है जिस दिन ये मुझे मिला था ना, उसी दिन मेरी मुलाकात आप से हुए थी अच्छा, ये तावीज लकी है, तो फिर कुछ दिनों के लिए मुझे दे दीजे, क्योंकि मुझे राज कर जाना एक हर्डल रेस के लिए, क्या मालूम, शायद इस तावीज की वज़े से मैं वो हर्डल रेस दी जाओ। कमाल करती हैं आप, भला मैं आपको कभी इंकार कर सकता हूँ Thank you so much Oh, आये कुमर साथ आये, कहिए कैसे मिजज हैं? आपने आने में जर्थ देर कर दी, दुर्गा को गए हुए मुश्किल से अभी पांच मिनिट हुए होंगे आये आये, आये ना जाने से पहले आप ही को याद कर रही थी, कह रही थी कि अगर वो गोड़ सवारी का मुकाबला जीत गई तो इस कामयाभी की सबसे बड़ी वज़े आप होंगे दुर्गा भी आपके लिए बिल्कुल ऐसा ही गुल्दस्ता छोड़ गई है दोस्तो घुड़ सवारी के सनों के मुकाबले को जीतने के लिए हमने कदम कदम पर आपके सामने मुश्किले खड़ी कर रखी हैं जो घुड़ सवार इन मुश्किलों को पार करता हुआ सबसे पहले इस लाल जंडे को उठा लेगा उसे विजए घुशित कर दिया जाएगा और बत और इनाम यह खुबसूरत ट्रॉफी पेश की जाएगी अब मुकाबला शुरू होने जा रहा है अरे मिट हर्ये सॉरी सॉरी अरिबोड़े तुम कहा से आगए लल्लूराम यह घुड़ सवारी की रेस है कोई गदे सवारी की रेस नहीं और तुमको तो ऐसे भी आदत है गदों के ही सहरे अपनी मंजिल तक पहुचने की गदों के सहरे नहीं, गधियों के सहरे जिनने तुम पीड रही थी न, वो गदे नहीं, गदियां थी, तुम्हारी तरह, खुबसूरत, सुन्दर, गोल-गोल, प्यारी यू इडियाट इडियाट हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है लजः・ ल कि अृ इपकदा थनी पहारा और लगारा या जायधनी लगारा घ œचने कीदा लगार यम एफflowerा वैशे काल Six S कि अलुट लगारा टारी की घडिय है लगारा बेहा है झाल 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 इस मुकाबले के इतियास में पहली बार दो सवार एक साथ जीते हैं, लेकिन बतकिस्मत ही ये है, कि हमारे पास सिर्फ एक ही ट्रॉफी है. कोई बात नहीं, ये ट्रॉफी मुझे देदी. आरे क्यों? आपके सर पे सुरखाब के पर लगे हैं, जो मैं आपको ये ट्रॉफी लेने दू? सुरखाब के पर नहीं हुजूर, लेकिन दुनिया भर में काइदा होता है, लेडीज फरस्ट. अगर आप औरतों जैसे पेश आएं, तो मैं आपकी बात पर गौर करूँगा. वहतर ये ही होगा, के आप आपस में फैसला कर लीजे, के ट्रॉफी कौन लेगा? ठीक है, एक लेडी होने के नाते ये चौफी मैं आपको पेश करती हूँ. Thank you. लेजिए. जाओ, जाओ, हमसे क्या तक राओगे जी तुम, जाओ, जाओ, हमसे क्या तक राओगे जी तुम, जमाना मेरा है, जमाना मेरा है, जमाना मेरा है, जमाना मेरा है, जमाना मेरा है. अपने इस नादाने पर बच्चताओगे जे तुम आग लगाए तो खुद भी जल जाओगे जे तुम जमाना मेरा है जमाना मेरा है करते हैं हम हुसन की पूजा यही है एक कमजोरी परना तुम जैसों के हम पर चले न सीना जोरी बात सुन लो जरा तुम हमारे दुश्मनी से तो पहतर है यारे पूले वाले क्यों बनते हो क्यों करते हो पहाना शमा से ठकराया जब भाग हुआ परवाना मत बहाने को राचा की दर से हत्र करते हैं हम तो नजल से इन वांका से तक तक पहलाओगी जिम हमसे तक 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 तो आर जाओगी जिम जमाना मेरा है सुनिये जो मैं आपसे कहीं तनहा मिलना चाहता हूँ जरूर रात के ठीक, 11 बजे होटेल के पीछे मैं आपका इंतिजार करूँगी कर तक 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 हुआ है मिलोड तक हंता हुआ जाँ, जाँ पाँ, जाँ – जाँ टुफ, टुफ! टुफ, टुफ, टुफ! डरुब बनुटत लेजिए रहा है? दरुब हा, दरुब हा? दरुब हा? दुर्गा कहा हो तुम दुर्गा जब मिलने के लिए आई ही गई हो तो शर्माना कैसा आओ आजाओ देखो मेरी खुली बाहें तुम्हारा इंतिसार कर रही है आओ आप अपे गड़ी क अ आप दद आणगा आर माझाओ अबर आप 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 गमा, मुझे मार्फ कर दो, गमा, मुझे मार्फ कर दो मुझे मार्फ कर दो, नहीं अले, अले अले, का फस कही अले, अले अले, अले अबे हस क्या रह रहा अच्छा मुझे यहाई लड़का के हस रहा ही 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 हे हे लगता है यही सोना पड़ेगा मुझको आरे मेरी दुर्गरा लगता है रात वा चैन से सोया नहीं हाँ अगर बैल साथ में हो तो फिर चैन कहां हाई आराव कहां देखा बच्चु का कैसा गदा बनाया कहता था मुझसे अकेले में मिलना चाहता है अब जिन्दगी दुखर किसी लग्टी से अकेले नहीं मिलेगा आ अरे इधर तो आगे जाने में खत्रा है लेकिन जिदर जाने का इशारा है उधर भी तो को जंका रास्ता दिखाए नहीं देता तो चुब बैट बुद्दू, जादा होश्यारी मत दिखा मैं बुद्दू यहां तो कोई रास्ता नहीं है क्यों जब मैं नहीं कहा था तो बुद्दू कहकर हामोश कर दिया अब देख लिया न अपनी हुश्यारी का नतीजा ओफो, तुम लोग छगड़ा क्यों करती हो चलो वापिस चलते हैं, मुझे तो बहुत डर लग रहा है डर? यह डर कि स्टेडिया का नाम है कॉलने तुम लोग हाहा देखा सरदार, इन लड़कियों का होसला देखा यह आप से पूछने के जुर्रत कर रही है के कौन है आप जिसके नाम से इंदुस्तान के चप्पे चप्पे में दर की लहर दोर जाती है तुम नादान उसी डाकू घमासान से पूछ रही हो के कौन है आप डाकू घमासान जी जिनके सर पर दो लाग का नाम है दो लाग? नाए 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 दो लाग तुकाल था आज पांच लाग है अरे सरकार ने सरदार के सर के साथ साथ उनके पायर की भी कीमत लगा दिया है लेकिन तुम हमसे क्या चाते हो अरे हम वही चाते है जो सरदार चाते है और सरदार चाते कि तुम गाना गाओ गाना? हाँ हाँ फिल्म को फिल्मि सर्दार की तरह गाने का बहुत शोके है और खास कर नाचने के साथ और खास कर वो गाना ना चुब गाओ गाओ ना चुब मार टिया जाए के छोड़ टिया जाए बूरिवरी आज़के आजाओ सभाश आओ नाचो घर लगे, तो यह ने नाचते मैं नहीं नाचूंगी क्याओ, तूने हमारा हुकम नहीं सोना मैं किसी का हुक्म मानने की आदी नहीं हूँ अच्छा, लातों के भूद बातों से नहीं मनते हाँ इसे यहां से हटा दो वर्ना वर्ना? वर्ना मैं नाचना शुरू कर दूगी ** ** ** ** Aşk Meriçcan! बहुत किया जा कहल मेरे साथ दिकाशू बहुत किया जा हमारे आने की खुशी में यहां तो पहले से जश्न मना जा रहा है समा के साथ साथ सामान भी मौजूद है रूप क्यों गई? नाचो, गाओ हमारे सरदार को नाच गयना बहुत पसंद है हाहा तुम्हारे सरदार को? हाँ हाँ हमार सरदार को पहचानती नहीं ने यही है वो डाकू घमासान जिनके नाम से इंदोस्तान के चपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपच अगर उन्हें खबर हो गई कि तुमने उनकी लाड़ी के साथ क्या सुलूक किया है तो तुम्हारी ऐसी खबर लेंगे कि जिंदगी भर तुम्हारी ये दाड़ी मुच नहीं होगेगी अच्छा तुम दिगविजे सिंके एक लौती बेटी हो फिर तो वो अपनी लाड़ी कीमत पांच लाक रुपया अराम से देंगे क्या मतलब अभी समझ में आ जाएगा चोड़ दे मुझे चोड़ दे मुझे चोड़ दे ना मुझे चलो सब लाँ एłoगाई दो कर दो अ कर दो तरो न चौना है उ कर दो न आ बादा न रहाई रहाई प्ष। पो पो बाद सकता है पो उता है हॉँə जा पो खो पर दो झाजल सुँ पिंस तो पिंस न anlam सन्स दो पो पर हो सर पुड़ बनुँ झाँ झाँ ये जाँ पिला हुश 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 कि करेपसाई दौSon олодक हुश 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 हुआ है इस जाए सब्सक्राइब हुआ हुआ आ आ हुआ हुआ आ हुआ आ था आप यहां हैं मैं कबसे आपको तलाश कर रही हूँ इसमें वो लिखा है जो मैं कहना चाहती हूँ पर शायद कहना पाती तूरगा बहुत अच्छा जित्गा मैं नहीं जानती थी कि आदमी कभी किसी को अपनी चांद से जादा विचा सकता है हाँ जै यहां से जाते हुए ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने मेरा दिल निकार लिया हो भगवान से यही दुआ है कि मेरी जान ले ले पर तुम्हारा साथ ना छूटे मैं घर लोट रही हूँ रोज संसेट पॉइंट पे तुम्हारा इंतजार करोंगी आओ गिन आजे हर दम हर दम वादा दिल पर मेरी दिल उलुझे हम तो तेरे लिए दुनिया भी छोड़े ते हम तुम हम यूही हर दम वादा दिल पर मेरी दिल रुवादा हम ऊहाँ पर मेरी तेरे दुम हम पाहे मिल गई, हमेरा हे मिल गई तेरे सदा के नामे वपा के आ गए सब कुछ भुना के हमे जानके, हमे जानके दिल देगे तेरे सदा के नामे वपा के आगे सब कुछ भुना के हम तो तेरे लिए दुनिया भी छोड़ दे तुझ बिन तेरे प्यार ले, जेना भी छोड़ दे हम तुम हम यो ही, हर दम वादा दिन पर मेरे दिन रुह आ हत बिन पर मेरे पस थे पस दो आवख आप बिन ऊंदा मा भादा इस प्वाला है जा मेरे द Blick दो दिल थो गए ठिक जाँ हो गए गम हो खुषी हो कोई खड़ी हो प्यार में अपना अमी हो दो दिल थो गए एक जाँ हो गए हम तो तेरे लिए दुनिया भी छोड़े हम तुम हम यू ही हर दम वादा दिल पर में दिल रुदा हुआ है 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 ज़िए ज़िए अब आपने मुझे अपना मेनेजर बना लिया है तो समझ लीजिए किसी चीज की फिकर की जरूरत नहीं सेवा राम आपकी ऐसी सेवा करेगा के रास्ते में कोई बात हाई आई सेवा राम तेवारे जी आपको सेवा का मौका चाहिए था ना मिल गया ज़रा गाड़ी से बाहर निकलिए और जो ये पईया खड़े में अटका हुआ है इसे बाहर निकालिए एक काम करते हैं हुजूर इस जीप को यही छोड़ देते हैं मुश्किल से चार पांच कदम का रास्ता बाकी है ठीक है किसी भी चीज को बीच रास्ते में छोड़ देना हमारी फितरत में शामिल नहीं है यह बात हमेशा याद रखना यह यह जए यह जवड़ कि अग्र रास्ते पांच किया से शाउनी किलJean हाँ रहाँ लिए हुआ झाल सुनो, तुम कौन हूँ? हम चांगा है मालिक, इस अलाके के भी आपके पिताजी का बहुत उपकार रहा हम पर रहने को जमीन दिये, खाना दिये, हम आपकी खातर अपनी जान दे सकते हैं और चरूरत पढ़ने पर किसी दूसरे की जान भी ले सकते हैं ठाकुर साहब, आज कल के रहिसों में दानपुने की भावना बिल्कुल नहीं रही उन्हें थो बस अपने शौक पर पानी की तरह पैसा बहाना आता है यदि आप जैसे दानी धर्मात्मा की सहायता न मिलती, तो इस मंदिर का निर्मान संभव न हो पाता मंदिर तयार कब तक हो जागा पंदेजी इसे नवरात्री तक ठाकुर सहाब लीजिए धन्यवाद नमस्कार पंदेजी नमस्कार जीती रह बिटिया प्रमात्मा तुमारी हर मनो कामना पूरिए करे ठाकुर साहब, बिटियार आने की कुंडली मुझे अब तक याद है, इनका विवा इसी वर्ष हो जाएगा ये आप का कह रहे हैं, मैं सच कह रहा हूँ, देख लीजेगा, मेरे बाद जूठी नहीं जाएगी अच्छा, तो अब आगया दीजिये, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्क्राइब माँ और बाप की नजरों में यही तो फर्क होता है, बाप की नजरों में बेटी हमेशा छोटी ही रहती है जबके माँ की नजरों में उसे बड़े होते देर नहीं लगती अच्छा हुआ जो पंडर जी ने हमें याद दिला दिया, हमें अपने लिए एक बहुत अच्छा सा दामाद खुनना है अच्छा बेली, एक बात सस्त बताओगे पुछे मुझे ऐसा लगता है कि मुझे तुम्हारे लिए लड़का ढूनने की जरूरत ही नहीं है सुनो न, क्या मेरा ये सोचना सच है सच सच बताओ, आपका सोचना बिलकुल सच है आईए कुमर साहब आईए, आपकी उमर बहुत लंबी है, मैं आपके बारे में ही सोच रहा था आप भी इनके बारे में सोच रहे थे, तब तो इनकी उमर वाक्यी बहुत लंबी है, क्यूंकि मैं भी इनके बारे में सोच रही थी, आईए भवर सिंग जी, आपने तो हद कर दी, इतने दिनों कहां गाइब रहे आप? आप राजगर चले गई तो मैं आगे करता, शेहर में थोड़ा सा काम था, सोचा क्यों से खत्म करता हूँ, आप छोड़िये इन बातों को, आप पहले मुझे ये बतलाईए कि आपकी हर्डल रेस मुकाबले का क्या हुआ? मुकाबला तो हम जीत गए, लेकिन आपका वो जो तावीज है ना, वो हम आपको वापस नहीं लोटाएंगे, क्यूंकि उस तावीज से जो हमने पाया है, हम खोना नहीं चाहते, हम उस तावीज के बारे में बहुत सूपरस्टिशिस हो गए हैं. ये तावीज का क्या चुक्कर है भई? डाडी, पुजारी जी अभी आपसे जिस बात का जिक्र कर रहे थे ना, उसका और इस तावीज का एक बहुत गहरा तालुक है. अच्छा, मैं चलती हूँ, मुझे बहुत जल्दी है. मैं आपसे बाद में मिलू? बाई-बाई-बाई भी आईए, मुझे आपसे कुछ कहना है. दरसल बात दुर्गा की शादी की हो रही थी. कुमर साब, एक जवान बेटी का बाफ होना भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है. ये तो आप भी समझते ही होंगे. और, क्या हुआ? ये अचानक कहा खो गया आप? आईए बैठिये ठाकुर साब, ये कर्ज है. फर्माइए. अगर आप मुझे इस काबल समझें, और आपको किसी किसम का कोई, कोई अतराज ना हो, तो दुर्गा जी की शादी मुझे कर दिजे. कुमर साहब, आपने बिना किसी जजग के दुर्गा का हाथ मांग दिया है. और दुर्गा ने मुझे से लड़का ढूनने से इंकार कर दिया है. मुझे इसका क्या मतलब समझना चाहिए? यही कि हम दोनों ने आपकी भारे जिम्मदारी को हलका कर दिया है. क्या बात है, दुर्गा? क्यों इतने गुम्सम बठी हो? मुझे भाव डर लग रहा है, जै. डर? किस बात का डर? अगर हालात ने हमें एक दूशे से अलग कर दिया, तो अच्छा एक बात बताओ. फूश हो. एक बिता, अपने होने वाले दामाद में क्या-क्या देखता है मेरा मतलब सर्व लड़के से है, उसके खांदान या उसके घरबार से नहीं. वो लड़के में यही देखता है कि वो अच्छा हो, शरीफ हो, और कमाओ हो. भले ही वो शकल सूरत से भद्दा और अकल से कंगाल हो? बाकी बात है, बात में. सबसे पहले तो वो शकल सूरत ही द हो, लेकिन चाहिल बिलकुल नहीं होना चाहिए. फिर? फिर मने? फिर तो मेरे डैटी, तुम्हें देखते ही रिजक्ट कर देंगे. अब मेरा क्या होगा जै? क्यों रिजक्ट क्यों कर देंगे? मैं तो सिर्फ शकल का रोना रो रह थी, तुम तो अकल से भी गाए तुम तो जो होंट जूट बोले, उनकी सजा जानती हो. उन्हें सच बोलने वाले होंटों से खामुश कर देना चाहिए. दुर्गा, वाह, ओ नहार बेटी हो तो ऐसी. दुर्गा, तुमने एक बाप की जिम्मेदारी का बोज़ हलका कर दिया. बेटी, तुम्हारी पसंद वाकिए काबले तारीफ है. तैंक यू डैदी, लेकिन आपको कैसे पता चला? ऐसे के हम एक बुद्धु लड़की के बाप जरूर हैं, लेकिन बुद्धु नहीं है. जिस बात को तुमने इतना चुपाने की कोशिश की, उसे कमर साब ने जरा भी चुपाने की जरूरत नहीं समझी. तुम्हारे जाते ही उन्होंने तुम्हारा हाथ मुझसे मांग लिया. फिर? फिर क्या? हमें तुम्हारी मर्जी मालूम नहीं क्या? हमने शादी के लिए हां कर दी. यह आपने क्या क्या डैदी? मैं कवर साब से शादी नहीं करना चाहती. क्या? यह क्या खह रही है तु? मैं सच कह रही हूँ डैदी, मैं जै को पसंद करती हूँ. आप कैसे भी कवर साब को मना कर दीजे? प्लीज, डैदी. कोवर साब को मना कर दूँ? लेकिन हम उनसे वादा कर चुके हैं बेटा और यह जय कौन है? मैं आपको जय से मिलवातूँगी लेकिन आप कवर साब को मना कर दीजे डैडी, प्लीज कवर साब सिर्फ मेरे दोस्त है और कुछ भी नहीं मैं उनसे किसी हालत में शादी नहीं कर सकती, डैडी प्लीज डैडी कुछ कीजे, प्लीज हाँ, हाँ, लेकिन मैं तो समझा था कि तुम और मेरा ख्याल है कि कवर साब यही समझते है कि पता नहीं कवर साब इस बात को कैसे ठीक ठाकुर साब, आपको पूरा यकीन है कि दुर्गा जिम से शादी नहीं करना चाहती क्या बताओ कुमर साब, यह बात दुर्गा नहीं मुझ से कही है अच्छा ठाकुर साब, मैं आपकी इजाज़त चाहता हूँ ठाकुर साब, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ ठाकुर साब, प्लीज, आप मत शर्मिंदा महसूस कीजिए आप मेरे वजूर्ग हैं, बलके मैं तो आपका शुकर गजारूं कि आपने मुझे दुर्गा जी के काबल समझा यह दूसरी बात है कि दुर्गा जी ने मुझे अपने काबल नहीं समझा मैं चलता हूँ ठाकुर साब नमस्ते यह फूल हमारे लिए थे, कोई हमसे इन फूलों की खुश्बू चुराने की कोशिश कर रहा है दिवारी, पता लगाओ की वह कौन है यह हुआ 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 ह हुब हुब ही वही रंग, वही कद्व, वही चेहरे लगता है मानो वक्त, अपनी रीप छोड़ कर पलट आया है और उसने चंदा और सूरज में दोबारा जान भूग दी है कौन सूरज? कौन चंदा? वही जिनकी ये समाधी है सूरिवंशी राजकुमार सूरज और चंद्रवंशी राजकुमारी चंदा में अटूट प्यार था लगता था जैसे भगवान ने ये दुनिया सिर्फ उनके प्यार को पतवार देने के लिए बनाई थी कभी राधा और कुष्ण का रूप धरकर कभी हीर और रांजा के भेस में कभी सौनी में वाल बनकर यूग यूग से धर्ती पर प्रेम का संदेश पहलाने चंदा और सूरज जल लेते रहे आते रहे हर यूग में गाते रहे नव में सुनाते रहे प्यार के आते रहे दिल में समाते रहे बादे निभाते रहे इक रार के जानम जानम मेरे जानम मेरे जानम जानम में में समाते रहे रहे जानम को लेगे रहे जानम करने भूल एंट हर्टि पूल दंसोरिर्वत भर सुनते हिं नाच जीते में वसतानी शाम था तुही मेरा मैं भी तेरी राधा दिवानी तंसरी मतवर सुनते है नाच थीती मैं मसतानी शाम था तुही मेरा मैं भी तेरी राधा दिवानी हम तुम दिवाने ले सद्यों पुराने आते रहे हर युग में गाते रहे नगवे सुन आते रहे प्यार के आते रहे दिल में समाते रहे वादे नीभाते रहे हित रोड़ी के जानम जानम मेरे चानम मेरे चानम मेरे चानम मेरे रहे हिए रहार् helpful कर रानम कर दिल मेरे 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 खब मुर्ड़ा कर, करлен कंदू तेरी ये सोनी ये लच्छिये मैं ही धारा धा तेरा रात दिन करता दा मैं तेरी ही गलियों का फेरा तेरी ये सोनी ये लच्छिये मैं ही था राधा तेरा रात दिन करता दा मैं तेरी ही गलियों का फेरा हम तुम दिवाने हैं सब्यों पुराने आते रहे अर युग में गाते रहे नगवे सुनाते रहे प्यार के आते रहे दिल में समाते रहे बादेनी भाते रहे इतने रहे जानम मेरे जानम मेरे जानम मेरे जानम करिं दूओ कर दो एंदा क्रिंदा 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 कर्या मार, मार इसे, छिर भी पा गए थे हम तुम की नारा सोगने में हे थे दूबरा हाँ सचन्ड ही भाल प्यारा इश्क में ढूबे थे छिर भी पा गए थे हम तुम की नारा हम तुम दिवाने है सदियों पुराने आते रहे हर युग में गाते रहे नगमें सुनाते रहे प्यार के आते रहे दिल में समाते रहे मादे निभाते रहे इक राल के जानम, जानम, मेरे जानम, मेरे जानम जानम, जानम, मेरे जानम, मेरे जानम फिर क्या हुआ बाबा? प्रेम का दस्तूर निराला है दियो की तरह रोह तो रौशन करता है मगर अपने तले नफरत के अंधेरे भी पालता है दोनों घरानों में दुश्मनी की वज़े से उनका प्यार फल नहीं पाया पर जब चंदा और सूरज ने महसूस किया कि जिन्दगी उन्हें किसी तरह नहीं मिलने देगी तो उन्होंने मौत के गोद में दूसरे का हाथ ठाम लिया शरत पूर्णमा की रात को उन दोनों ने यहीं खुदकुशी कर दे तब से लोग यहीं मानते हैं कि अगर सच्चे प्रेमी शरत पूर्णमा के रात को आकर यहां दीप जिनाएं तो उन्हें मिलन के लिए मौत का सहरा लेना नहीं पड़ता यह क्या दुर्गा तुम्हारी आखों में आसू यहांसू दुख के नहीं जै रात के हैं कम से कम हमारे प्यार में खांदानी दुश्मनी आड़े तो नहीं आएगी तुम बड़े मज़ेदा लतीफे सुनाते हो तिवारी क्या लतीफा सुनाया है कि उनका प्रेम खांदानी दुश्मनी के वज़े से खुद अपनी मौत मर जाएगा वावा तिवारी कि जब यह लतीफा ठाकूर साप के कानों में पड़ेगा तो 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 जिन्दोगी का बहुत बड़ा मज़ाप मन जाएगा यादी आप जैसे मिलना चाहते थे ना वो कल आपसे मिलने आ रहा है कोई ज़रूरत नहीं उसे आने की क्योंके हमें पता चल गया है कि वो कौन है और किस खांदान से तालुक रखता है मैं कुछ समझी नहीं डाडी तुम समझो या ना समझो लेकिन इतना जान लो कि सेंगर खांदान में तुमारी शादी हर्गिस नहीं हो सकती लेकिन क्यों क्योंके उसके पताने हमारे पताजी की जान ली थी क्या बात है हुजूर बड़े खुश नजर आ रहे है क्या कोई खास खबर मिल गई खास खबर नहीं नई नजर मिल गई है तिवारी हमारा नाम तो इत्यास में आना चाहिए पल्लो का पठा जी हुजूर कह दिया पूचाने क्यों क्यूं सरकार शेक्स्पियन ने रोमी और जूलिट लिखा, वारिशान ने ही रांज़ा, और बुलेशान ने सोनी महिवाल, और ये तीनों अमर हो गए। मगर इन तीनों ने सिर्फ ड्रामा लिखा जिसके अंदर प्रेमी अपनी प्रेमी का से नहीं मिल सका। लेकिन हमने, हमने ये सब हाकिकत में कर दिखाया, अब जै सिंग दुर्गा से नहीं मिल सकेगा। क्या देख रहे हो जै। देख रहा हूँ कि अगर हमारे पीश खांदानी दुश्मनी है, तो फिर तुम्हें देखकर मेरे दिल में नफरत की जगा महपत क्यों बरती है। इसलिए कि फरसो पहले दफनाई गई दुश्मनी, हमारे प्यार की दुश्मन नहीं बन सकती। ये क्या हो क्या जाए, हमारे प्यार को किसकी नजर लग गए। शायद मेरी ही नजर लगी है दुर्गा। तुम्हें पाकर मुझे ऐसे लगने लगा था, कि भगवान के पास मुझे देने लाए कुछ भी नहीं रहा। अब क्यों होगा जाए, मैं तुम्हारे बिना जीने ही सकती। मैं तो तुम्हारे बिना मर भी नहीं सकता। इसा मत कहो जाए। जै, सूरज और जन्दा की तरह हमारा मिलन कहीं मौत की किताब में तो नहीं लेका। नहीं दुर्गा, अब जमाने में वो तम नहीं रहा। जो सच्चे प्रेमियों की पुकार को तबा सके। मुझे पुरा विश्वास है। हमारे पीछ निकलाए इस दरार को मिठाने के लिए कोई ना कोई सुरच सरूर निकलाएगी। हाँ। वे डैर्या, आजाओ। कैसा है। डैरी, आप हमेंसाद खेलेंगे। हाँ, जरूर खेलेंगे। आजकल दाजाजी हमेंसाद नहीं खेलते। अच्छा। कैसे हूँ? यह कैसी उदासी चाही है। बबलू, अकेला खेलता है। जय मुझे स्टेशन पर लेने नहीं आया। आखिर बात क्या है? बात यह है बरखुरदार कि आपके छोटे भाई श्रीमान जय सिंग सेंगर हमारे खांदाने दुश्मन दिगविजे की बेटी के साथ इश्क फर्माने लगे हैं और चाहते हैं कि उस कमीने खांदान के जलील खून को हम बैंट बाजे के साथ ब्याकर यहां ले आए। बताओ ठाकरों के परिवार में आज तक किसीने ऐसी बेहुदा बात सोची है। ठाकरों के परिवार में सोचने का रिवाज ही कब रहा है। तुम कहना क्या चाहते हो। पिता जी, दादा जी का स्वर्ग वास हुए आज तीस साल हो गए है। इन तीस सालों में हमारी या उनकी तरफ से ऐसी कोई हरकत नहीं हुई जिसे दुश्मनी का जामा पहनाये जा सके। फिर कौन सी दुश्मनी का जिकर कर रहे हैं आप। पागल हो गये हो तुम। तुम अपने दादा जी की मौत को भूल सकते हो। लेकर हम अपरे पिता के खातिल को कभी माफ नहीं कर सकते। लेकिन पिता जी इसमें उस बिचारी लड़की का क्या दोश है जो हमारे घर में बहु बन कराना चाहती है। दोश। उसका दोश यह है कि उसकी रगों में भी उस कातिल का खून तो रहा है। अगर खून में इतना असर होता, तो फिर मेरे और आपके सोचने के तरीके में इतना फर्क क्यों। मेरी रगों में भी तो आपका खून बह रहा है। देखिए पता जी, गड़े मुर्दे उखाडने से कोई फाइदा नहीं। आप समझदार हैं, अच्छी तरह जानते हैं कि जय की जिंदगी दुर्गा बगार पेमानी हो जाएगी। क्या हम जय का भविष्य अतीत के हाथों दफन करतेंगे। नहीं पता जी, ऐसा हर्गिस नहीं होगा। मुझे आशीरवाद दीजे। आप कहां जा रहें। ठाक और दिगविजे सिंग के यहां रिष्टे की बात करने। लेकिन अगर पिता जी ने माने तो? पिता जी भी मान जाएंगे अगर मैं दिगविजे सिंग को मना पाया तो। भया, भया मत जाओ। मेरी वज़े से पिता जी वैसे ही दुखी है। और यह मैं नहीं चाहता। मेरी महबत का फैसला मेरी किसमत पे छोड़ दो। कैसी बात करता है पागल? मैं तेरा भाई हूँ। अगर पिता जी की बात मान कर मैं खामोश हो गया, तो तू अकेला पड़ जाएगा। और भाई, मैं तुझे अकेला नहीं होने दूँगा। चावी। तुम्हारी यहां आने की जुरत कैसे हुई। हमने तुम्हारे बाप से कह दिया था, कि अगर उसके खानदान का कोई भी आदमी यहां नजर आया, तो हम उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे। वो तुम्हें बताना भूल गया या उसे तुम्हारी जिन्दगी प्यारी नहीं। दुनिया में ऐसा कौन बाप होगा जिसे अपने बेटे की जिन्दगी प्यारी नहोगी। मगर आपको मेरी जान लेकर जरा भी तसली पहुचती है, तो मैं हाजिर हूँ। कुम्हारी जिन्दगी। तुम चाहते क्या हो। मैं यह अर्ज करना चाहता हूँ कि आप अपना आशिर्वा देकर तुर्गा जी और जय को विवाग के पवित्र बंधन में बांधीजे। तुम वाके अपनी जान हथेली पर रखकर आए हो। जानते नहीं कि हम तुम्हारे खांदान के साथ संबन तो क्या दुश्मनी भी नहीं रखना चाहते। जानता हूँ धाकु साथ, बहुत भी जानता हूँ, क्योंकि दुश्मनी रखने के लिए जिस नफरत की जरूवत होती है, वो हमारे दिलों में जरा भी मौजूद होती, तो तीस साल से हम लोग चैन की जिन्दगी बसर नहीं कर रहे होते। और ये जानते हो के तुम लोग चैन की जिन्दगी क्यों बसर कर रहे हो, क्योंकि हमने तुम्हारे बाप को जिन्दा छोड़ दिया था। जानता हूँ ठाकुर साब, अगर आप चाहते तो उसी वक्त अपने हाथ खुन से रंग सकते थे, वगर आपने ऐसा नहीं किया। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते थे जो हुआ, उसकी वज़ा राजपूती खुन की गर्मी थी, जुटा अंकार था। जुटा अंकार हम में नहीं, तुम्हारे बाप में था। इसलिए तो आपके पास आने की हिम्मत हुई। आप इंसाफ पसंद इंसान हैं। मैं आपसे प्रातना करता हूँ ठाकुर साब, दो मासुम दिलों को मायूस मत कीचे। अगर उन्हें महबत में काम्यावी नहीं मिली तो वो जिन्दा नहीं रह पाएंगे। ठाकुर साब, भगवान के दिव इस मौके को हसकर गले से लगा लीजे। और पुरानी बातें भूल चाहिए। परमपरा यह है कि जब बजर्ग घर में माजूद हूँ तो बच्चे शादी विया की बात नहीं किया करते। फिल्हाल तुम्हें यही कह सकता हूँ। आपका यही कहना बहुत है ठाकुर साब, शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। पिताजी जल्द ही आपसे आकर मिलेंगे। ज़रूर आएंगे ठाकुर साब। अब मुझे आगया दीजिए। एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया ठाकुर साब। और आपका भी हुजूर। आपकी मौजूद की बहुत ही शुब सावित हुई। जई फिर आपकी मौजद की थापकी मौजब थे ज़रूर। झाल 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 दादाजी दादाजी डादाजी डाड़ी कब आएंगे? हम से क्या पूछते हो? अपने चाचा जी से पूछो वो जब आप देंगे. बोलो ना चाचा जी. आपटाएं. बबलू, जाओ जाके सोचा बहुत देर हो गई है. हमने सोएंगे. जब तक डाड़ी ने आएंगे, हमने सोएंगे. पिताजी? सदा स्वागन रहो. कर लूछते हैं यह जाओएंगे. विता स्वागन रहो. आपज जाएंगे. पिते हैं, लूछते हैं जाण पूछते हिएंगे. रहाओते हैं, जाणिता देर हो जाणिए. एड़ एड़ ए औरेट से पड़ी कोल समय जाए में प्तॉ नहीं, तुम मुझे चोड़के नहीं जा सकते, नहीं जा सकते तुमने तो वादा किया था न, कि इस पार वापस आकर तुम कहें नहीं जाओगे हमेशा मेरे पास, मेरे साथ रोगे तुम अपना वादा नहीं तोड़ सकते, तुम चोड़के नहीं जा सकते डैड़ी, डैड़ी, क्या तेड़ी, डैड़ी हमसे और मम्मी से बात क्यों ने कर दो क्योंकि तुमारे डैड़ी मार दिये गए है और इनकी बहुत का जब्यदार तुम अपना चाचा है देख, अपने जुनून का नतिया देख, जिस कातिल की बेटी की मांग में तु संदूर बरना चाहता है, उसी दाज तेरी भावी की मांग का संदूर मिटा दिया, देख खुदगर्स, देख, लेकन, लेकन तु क्या देखेगा? तेरी आखो पर तो इसका परदा पड़ा हुआ है, तू खड़े खड़े अपने बड़े भाई की लांस पर आशु बहा, और मैं, मैं उस कमीने का खुन बहाने जा रहा हूँ पताजी, मैं आपके खुन की सौगन खा कर कहता हूँ, कि मैं अपने भाई के गातिल को जिन्दा नहीं जोरूँगा कहां जा रहे हो जै अच्छा वह तुम मिल गएंगा नफरत के मनजिल तक पहुशने से पहले महबत को विदा करना बहुत सदूरी था मेरी महबत में कहां कमी रह गई जय जो नफरत ने तुम्हारे दिल पर काबू पा लिया दिल तो मेरा अब भी तुम्हारे काबू में है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि महबत के हाथ हो मैं अपने जस्बाद लुटा दूँ वो जिसका खून हुआ है, पिर अपना खून था, भाई था वो मेरा जिसे तुम्हारे बाप में बे मौद मार दिया है जो हुआ है, उसका मुझे दुख है, लेकिन तुम मेरे डाड़ी पर खामोखा शक कर रहे हो, वो वो ऐसी जलील हरकत नहीं कर सकते, मुझे पर विश्वास करो जाए तुम पर विश्वास है मुझे, लेकिन अपने भाई के कातिल की बेटी पर नहीं गलत सना था के महबबत अंधी होती है, देख रही हूँ के अंधी तो नफरत होती है, जै, क्या तुम नफरत की वेदी पर महबबत को कुर्बान करतोगे? महब्बत को कुर्बान करना मेरे बस में होता तो इस वक्त मैं तुमसे बहस नहीं करता महब्बत मेरा इमान है तो अपने भाई की माउट का बदला मेरा धरम है अगर इंतकाम तुम्हारा धरम है तो फिर कसम तुम्हारी अपने पिता की इफाज़त करना मेरा धरम है उनका कोई बेटा नहीं है, ना सही, मैं तो हून की बेटी, और जब तुम आओगे, तो मैं उनके सामने खड़ी हो जाओंगी बेटा बनकर याने के महपत से टक कर लो अपनी महपत को जख्मी करने की ताकत मुझे नहीं है, मैं तो बस तुम दोनों को सलामत देखना चाहती हूँ जो कि ना मुंकिन है ना मुंकिन नहीं है, क्योंकि तुम दोनों के बीच मैं हूँ और तुम्हें एक कुछ चुनना होगा नहीं चुन सकती, क्योंकि तुम दूनों ही मेरी जिंदगी हो। तो तुम मेरा रास्ता भी नहीं रोक सकती। अल्या मेरास्ते से। मेरा प्यार कमजोर नहीं कि तुम्हारे रास्ते से हचचाऊ। उसके एली तुम है मेरी लाश पर से गुजरना होगा। लगाओ निशाना और चला दो बंदुग। चलाओ गुली। कम से कम दुनिया वाले हमें याद तो रखेंगे कि जिसे महपत में दिल दिया था, जान भे उसे दे दी। कम दो कि दे अब करका हुआ है। हुआ हैं तो ददुत्रवा बहुत है। यहार बहुत हैं। यहारे भूल थी जह हमने तुम पर विश्वास किया। हम नहीं जाते थे कि हमारा खून तुमारी रगों में पहुचकर पानी बन जाएगा हमें पहली समझ लेना चाहिए था कि जिस सादमी का दिल एक लड़की की मुहबत का खुलाम बन जाए तो इसके कमजोर बाजू बंदू का बोज उठाने के लायक नहीं रहेंगे अपने कमजोरी को बेबसी का लिबास मत पहनाओ अगर तुम्हारे दिल में अपने भाई की मौत का जरा भी अफसूस है तो जाओ जाकर उस ठाकुर को मौत के घाट उतार दो पिताची बस कीजिए यह इंसा का उपदेश चोक कुछ हो चुका है इस जिन्दगी के लिए काफी फरना हमारी नहीं से एक खुश्यां भी तमाम हो जाएंगी क्या तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे पती की मौत का बदला लिया जाए अगर बदला लेने से मेरे पती लॉट आएंगे मेरे मांग में सिंदूर भर जाएगा तो फिर सरूर बदला लीजे पिताजी मगर आप कैसा कुछ नहीं होगा जाने वाला किसी भी सुरत में लोट के नहीं आएगा तो क्या तुम चाहती हो कि हम हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहें और हमारी खुश्यों के लुटेरा जैन से जिंदिकी बसंद करें आप ठाकुर दिगविजय को अपना दुश्मन मानते हैं और उ किसी भी इंसान में इतनी ताकत नहीं कि वो दूसरे इंसान की खुश्यां लूट सके पता जी जो कुछ हुआ मेरी किसमत थी जिसे तीस बरस पहले की लगाई हुए नफरत की आग ने चलाकर विद्वा बना दिया मुझे और अगर इस आग को आप लोग इसी तरह हवा देते रहें तो आज जिसकी वज़े से मेरी मांग सुनी हुई है कल उसी की वज़े से मेरी कोट भी सुनी हो सकती है मैं, मैं अपनी खातिर नहीं, आपकी खातिर नहीं अपने बेटे की जिन्दकी की खाते, आप लोगों के हाँच चोड़ती हूँ हाँच चोड़ती हूँ कि नफस की इस आख को अबेशा के लिए शांत कर देजे मुझ से मेरी ममता का आख मत चीनिये, मत चीनिये मुझ से मेरी मम बबलो, क्या हल बना रख खहरे, ऐसी सुरत बना कर बहुत खुशी पहुचा रहे हो ना अपनी भावी को तो क्या करो भावी, बदकिसमत हो ना किसी को क्या खुशी पहुचा सकता हूँ भावी, खुशी मेरी जिंदीगी के रेकिस्तान में, नजरों का वो धोका है, जो दूर से पानी बनकर चमकता है और जो मैं पास जाता हूँ, तो सिर्फ रेथादाती है ऐसी बहकी बहकी बाते करके मेरा तु क्या, तुम अपना दिल भी नहीं बहला सकती जाए दिन राज जिसके ख्यालों में घुलते रहते हूँ, सब कुछ भूलकर उसे अपना क्यों नहीं लेते भावी क्यों जै, मैंने कुछ गलत कह दिया अगर सब कुछ भूलाने इतना ही आसान होता, तो सबसे पहले मैं शायद उसे भूलाने की कोशिश करता क्यों भूलाने इतना ही अगर लेते आसान ही जाए इतना ही भूलाने इतना ही अगर थावी हुआ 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 है डूंडती है तुझे मेरी तनहाया है मेरी जिन्दगी हो गई तु कहा तेरे बिन अजनभी है जमी आसमा है मेरी जिन्दगी हो गई तु कहा हुआ हुआ है हुआ हुआ तेरी चाहत में चाही थी हमने वो पाद तेरी चाहत में चाही थी हमने वो पाद तेरी चाहत में चाही थी हमने वो पाद जल रही है नजर उठ रहा है दुआँ ए मेरी जिन्दगी खो गई तू कहा भूंडती है तुझे मेरी तनहाईया ए मेरी जिन्दगी खो गई तू कहा कैसा बौसम है ये फूल खिलते नहीं जगम सिलते नहीं यार मिलते नहीं कैसा बौसम है ये फूल खिलते नहीं जगम सिलते नहीं यार मिलते नहीं ऐ बहारों के पर्दे में जैसे विजां ऐ मेरी जिन्दगी खो गई तू कहा तेरी बिन्दगी ए जन्मी आसिम ऐ मेरी जिन्दगी खो गई तू कहा तू कहा थी जिन्दगी खो भी साथ अब में समझे थे कुछ रोज में तुझे को आप बूल जाएंगे पर बूलते से ना दिल से जाती नहीं तेरी पर चाहियां ए मेरी जिन्दगे खो गई दूका बूल से नहीं तुझे को बुझे को आएंगे और में समया आएंगे तुझे को बुझे खोगता हुचा बुझे को गवाल दिल जास्त उतना आया तो नहीं बेटी, लेकिन वो आयेगा जरूर, यह मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, मैंने उसके चेहरे पर प्रेम का सूरज देखा था हमने सोचे था कि विशाल जिंक का खून, स्यंगर खांदान के खून को खोला देगा, दुश्मनी की बूजी उराक में फिर से चिंगारिया भड़क उठाएंगी, तोनों खांदान नफरत की आग में एक पर फिर से जल जाएंगे, मगर लगता है कि जंगर खांदान का खून पानी हो चुका है, खून पानी नहीं हुआ है सरकार, नफरत की जो आग हमने लगाई थी, उसे प्यार की बौचार ने फैलने से पहली बुचा दिया, प्यार की बौचार को गुस्से की भाप में भी तब्दिल किया जा सकता है, वो, वो कैसे हुजूर, फिक्र मत किजे तिवारी साथ, यह शुप कार है आप ही के कर कमलो दवरा किया जाएगा तु यहाँ, चला जाएँ यहाँ सवरना, जानता हूँ, जानता हूँ कोईर साथ कि आप मेरी सूरत तक देखना नहीं चाहते, अगर क्या करूँ, मजबूरी थी, अपनी सूरत दिखाए बिना, मैं आपको यह, यह जंजीर भी तो नहीं दिखा सकता था यह तेरे पास कहां से आई, आई नहीं, बड़ी मुश्कल से हासल की है, कहां से, ठाकुर बेगवजे सिंग के दर्बान से, जी हाँ, उनहीं के दर्बान से, उसके पास यह जंजीर देखते ही मैं पहचान गया, कि यह तो स्वर्गवासी बड़े कुवर साप की, ओ, मेरा त मेरा तो तिमाग ही घुब गया, और जब मैंने उससे पूछा, कि तेरे पास यह सोनी के जंजीर कहां से आई, तो कहने लगा कि ठाकुर साब मैं बख्षिश में दी, बस, मैंने सोच लिया, क्या आप चाहे मुझे देखते ही गोली क्यों न मारते हैं, लेकिन मैं आपके नम हमा मारते हिडे है चाहे में आपके नमिएर Hare However spoiler est only थोकर बहार निकल मस्दिल जनाब आप छिला क्यों रहे हैं आप हैं कौन बेहुदा सवाल मत कर ये बता के ठाकर दिख विजय संग कहा है मुझे अपने भाई की मौत का हिसाब चुकाना है पता ओ तो तुम से अंगर साब के छोटे बेटे हो तो अपर ठाकर साब ठीक ही सोचते हैं तुम दुर्गा से नहीं ठाकर साब की दौलत से प्यार करते हो मुझे क्यों मारते हूं मैं तो वही कह रहा हूं जो ठाकुर साब सोचते हैं यह तो तुम्हारी किस्मत अच्छे कि ठाकुर साथ तुम्हारा के साथ सुप़े से शेर गए अगर वो यहाबर होते तो तुम्हारा भी वही हाल होता है जो तुम्हारे बड़े भाई का हुआ था ठाको सामने तुमारे भाई को बोल तुम मेरे भाई की मात की बादे में क्या जानता है तुमारे भाई को क्या क्या जानता मेरे भाई की मात की बादे में मैं कुछ नहीं जानता, मैं कुछ नहीं जानता, मैं कुछ नहीं जानता हम इसा नह ओए पर जगार आए जब हम बंग कर दो यह आए प्रूश्ब्स झाल खर खर लगाँ अि दो हुआ खर आए इवगी दूल, खर सुब हो खर आए दिया अज्द टुच सब कर दो आए झाए लग़ाँ ठीक है, तुम ठाकुर पे परदा डाल सकते हो, लेकिन मैं अपने भाई के कादल को कभी नहीं माफ करूँगा, कहे देना उस कमीने ठाकुर से, कि वो धार के जिंदगी जी रहा है, क्योंकि मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूगा बाहदर से, कहाँ गई यह सब लोग, बाहदर अहाँ, अरे, कोबर साब, क्या हुआ, सिहंगर साब का छोटा, छोटा बेटा आया था, और इन लोगों से मार पिट कर रहा था जब मैंने उसे रोकने की कोशिश की, तो वो मेरे साथ भी जानवरों कितना पेश आया कहने लगा कि आपको जिंदा नहीं छोड़ेगा, बड़ी मुश्कित उसे यहां से भाद निकाला, लेकिन जाते-जाते कह गया है कि वापिस जरूर आएगा उस कमीने की ये इमत ये बड़ी म मा अपको नही जाने दोगे मैंने उसे रहा उसे डिया ये 捍 imagen की जरूए भी बड़ी मुझत उसे पहां डाओ पार पे एकिने गındaki जरूएख फार अपकी ए झानन होगेगा जसे ढ़ी शौरी काण जरूरा उसे पहां से साथी have way कर दो कर दो कि बादू पापी को अपने पाप की सजा ज़रूर मिलती है और इस दुडिया में ही मिलती है तुम से तो वह बच गया लेकिन अपनी करनी से वह कब तक बच सकता था दुख तो सिर्फ इस पाद का है कि उसकी मौत का सिम्मेदर मैं नहीं कह लाँगा क्या थाकुर दिगविजे से मर गए जाको राखे साईया मार सके ना कोई हम तो यही कहेंगे कि प्रभु की बहुत-बहुत क्रिपा रही प्रभु की क्रिपा तो है ही पंड़ जी लेकिन अगर कूर साब मुझे वक्त पर ना बचाते तो थाकुर साब आप मुझे क्यो शिर्मिंदा कर रहे हैं भला मैं आपको बचाने वाला कॉंन होता हूँ, जिंदगी और मौत तो दोनों उपर वाले के हाथ में है क्यों पंडची अगर जिनदगी और मौत दोनों ही ऊपर वाले के हाथ में है कोवर साहब तो कातिल, खोनी और हथ्यारा ये शब्द किस के लिए इस्तमाल होते है यह सब माया का खेल है ठाकूर साहब कौन क्या है यह जानना बहुत कठिन काम है जिसे हम दुश्मन समझते हैं, वो अपना निकलाता है और जिसे अपना समझते हैं, वही समयाने पर दुश्मन साबित हो जाता है क्यों कावर साहब? जी, जी हाँ, बिल्कुल बजा फर्वाना आपने अब आ गया दीजिए, कल मंदिर में प्रथम आरती के आउसर पर आप सभी से भेट होगी मैं तो नहीं आ पाऊंगा पंड़ी लेकिन दुर्गा कॉंवर साथ आएगी डारी मैं बेटे, मंदिर के काम के लिए इंकार नहीं किया करते है पर्ड़ी ये दुनों अवश्य आएगगा जी अच्छा कल्यान अमस्तु, जी दिरो बेटा पंड़ी जी आप तो यहां कई पुष्टों से रह रहे हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे और सैंगर परिवार के बीच में पुष्टेनी दुश्मनी है फिर आपने हम दोनों को एक साथ एक मौके पर बुलाने की भूल कैसे की पंड़िचे ना बेटी ना, मा के दरबार में मुझे करवे बूल नहीं निकालते यहां कोई बैरी है न शत्रू, सब उनकी संतान है तुम शांतमन से उनकी पूजा करो, उनके आशिरवास से सब भला हो जाएगा यहां लाएगा प्रमाराओी तुमाराओी प्रमाराओी हो दुनिया से तुलाना का जॉला है मन में माता सुन ले घा ये रिदय की तुका एक धोका है दुनिया का प्या हो सुन ले घा ये रिदय की तुका एक धोका है दुनिया का प्यार जी माता की जी माता की हो सच्चा है तेरा नाता तेरी दुहाए मता पैसला कर दे एक बार जग में नफरत रहेगी के प्यार जी माता की जी माता की हाँ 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 काटे हे दामन में पाए फूर का थारमा दोस्त अपना एक पत्तर को समझे थे इंसा जी माता की जी माता की प्यार पे अपने होना भरोसा जिसको है नादार पाने वाले पा जाते हैं पत्तर में भगवान हाँ सच्चा है तेरा नाता तेरी दुहाए मता मा मा फैसला कर दे एक बार जग में नफरत रहेगी के प्यार जे माता की जे माता की ज bunları धी माता की शथे जग जग माता की जगर जग बाहे जगवान व्यार यह जगशण के pson जैमादादी, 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 जैमादादी शूल कुफूल और विश्को अमरित करना प्यार का काम ये वो आग है जिसमें जल कर मिलता है आराम जैमादादी, जैमादादी मन में तू है वेर कपट और मों पर प्यार का ना जाने क्यों करती है दुनिया प्यार क्यों बदना हाँ, दुनिया से तुड़ा नादा जुआला है मन में माता सुन ले घा ये रिदय की पुका एक धोगा है दुनिया का प्यार जैमादादी, जैमादादी जैमादादी जैमादादी, जैमादादी प्यार नहीं मरता है मन में जन्म जले एक बार नफरत की सी मां से आगे प्यार कहे संसा को सच्चा है तेरा नाता तेरी दुहाए माता मा फैसला कर दे ये एक बार जग में नफरत रहेगी के प्यार जय माता पीड, जय माता पीड दुनिया से तुड़ा नथा जौला है मन में माता सुन ले गाय रिदय की पुकार एक दूपा है दुनिया का प्यार जुनिया तो अता है तैना दुनिया से बरा लगा करना दुनिया तो जुनिया से बरा लगा तुम्हें आज अचाने की क्या हो गया है? मुझे होश आ गया है कि जिस तरह एक मयान में दो तलवारे नहीं रह सकती, उसी तरह प्यार की मयान में तुश्मनी की तलवार भी नहीं रह सकती जाए. क्या बात है दुर्गा, तेरे से लगता है कि तुम मंदर से नहीं जंग के मैदान से आ रही हो? बजा फरमाया आपने, वहाँ पर इनकी मुलाकात सेंगर साब के साहब जाज़त होए थे. वह मन्हूस अपने नापाक इरादों के लिए कर वहाँ भी पहुंच गया. लगता है कि उसके साहे से दूर रहने के लिए उसके साहे को मिटाना ही होगा. दुर्गा. जी डैडी. नीचे आओ. जी. दुर्गा. मैं चाहता हूँ के तुम्हारी और कॉमर साथ की शादे जल्द से जल्द कर दी जाए. तुम तो ऐसे चोंगई जैसे बिजली की तार चूगई हो. लेकिन डैडी. बोलो. डैडी. इस वक्त मैं अतनी परशान हूँ. के शादी के बारे में सोच भी नहीं सकती. इन बातों से तुम किसी और को भ्रम में डाल सकती हो. लेकिन मुझे नहीं. साफ साफ क्यों नहीं कहती के अभी भी तुम्हारी दिल में उसकी याद बाकी है. यहीं बात है. जिसने तुम्हारे बाप की जान लेना चाहिए, वो आज भी तुम्हारे बहुत करीब है. और जिसने तुम्हारे बाप की जान बचाई, वो आज भी तुम्हारे करीब होने के काबिल नहीं. थाकुर साब बड़े अफसोस की बात है कि तुम्हें अपने बाप को दुश्मन अपने बाप से ज्यादा प्यारा है थाकुर साब अब तखल अंदाजी के लिए मैं आपसे माफी चाहूँगा लेकन आप इस मामले को जादा ही नाजुक मना रहे हैं अगर आपकी इजाज़त हो तो इस बारे में मैं दुर्गा जिससे कुछ बात करना चाहूँगा कहिए क्या कहना चाहते थे आप मुझसे दुर्गा जी ठाकुर साब चाहते हैं कि आपके और मेरी शादी कर दी जाए लेकिन मैं नहीं चाहता बड़ी किसमत वाले होते हैं वह लोग जिनके प्यार को प्यार मिलता है मगर मैं जानता हूँ कि मेरी किसमत में आपका प्यार नहीं है लेकिन मैंने आपको दिलो जान से चाहा है दिलो जान से आपसे प्यार किया है मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी। मैं आपका मतलब नहीं समझी। अगर आप मेरा मतलब समझ पाती ही, तो आज हालात यह ना होते हैं, क्योंकि मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि आप जैसे बैहत मोहबत करती हैं, और मैं आप दोनों को मिलाने के लिए अपनी जान तक दे सकता हूँ, क्योंकि मैं यह नहीं चाता कि आप भी, आप भी मेरी तरह मोहबत में तड़पें, मुझे वरास्ता दिखा दिजिए, जिससे मैं ठाक उर्साब और जै के बीच में पैदा हुई गलत फैमी को दूर कर सकूँ, मैं जै के सामने हाथ जोड़कर, आपको उसके सामने हाथ जोड़ने की कोई जुरत नहीं है, मैं जैसे नफरत करती हूँ, उसने मेरी डाड़ी की जान लेनी चाही, मेरा बुसे कोई वास्ता नहीं, अगर मैं प्यार निभा सकती हूँ, तो दुश्मन यह निभा सकती हूँ. नहीं छोड़ना, छोड़ना, रुको आराम सादो, मोर्साफ बठाए, लोड़ना बदाए! चाचन जी, चाचन जी, क्या है बड़े, एक आदमी ने आपके लिए किट्टी भीजिए, मेरे लिए, अगर तुर्गा की जान बचा, अगर तुर्गा की जान बचाना चाहते हो, तो मोठी टुंगरी चले आओ, तुम्हारे भाई कास्व कातला, अगर तुम लो हो कौन, चाहते क्या हो, हम कुछ नहीं चाहते हैं, हमारे मालिक चाहते हैं, और वो ही जाने के वो क्या चाहते हैं, कौन है तुमारा मालिक, चैसिंग जी साहिब सेंगा, मालिक आगए, तुम हरम सद है, आगे मत बड़ी हुजूर, गाली मत दीजिए, जरा आइस्ता बात की, और अगर मेरी बास सुनने में बुरी लगती हो, तो कुछ बोलने से पहले जरा आपनी भाई तरफ देख लीजिए, ना ना, घुसे से नहीं, मुस्कुरा कर बात कीजिए, पर ना, क्या, उसे मालिक, खुजूर, जब तक मैं पेर से बंद है आदमी को आजाद न कर लूँ, आप मुस्कुरा कर बखशी से बात करते रहिए, अब फिर उसके बाद उसके साथ चले जाएगा, जे, जे, अहां, लाईए, मैं आपके बंदूग रख लेता हूँ, लाईए, मुस्कुराते रहिए, जे, अहां, अच्छी बात, जे, मालिक ने तुम्हें आजाद करने का हुक्म दिया है, तुम ठाकुर दिगवजय सिंग को खबर कर दो, कि अगर उसे अपनी बेटी की सलामती चाहिए, तो वो फॉरन यहां पहुंचे, मालिक को अपने भाई की मौत का बदला लेना है, मैं सोच भी नहीं सकती थी, जय के तुम इतना नीचे गिर सकते हो, अगर तुम्हें अपने भाई की मौत का बदला ही लेना है, तो फिर मेरी जान ले लो, जय मुझे तो तुम्हारी बुजदली पे शर्म आती है, तुम कायर हो, धोके बाज हो, जाओ, कम बखत गिरा भी तो हमारे कदमों पर, इसका तो जनम सफल हो गया, तुम में से एक, सेंगर के या खबर पहुचा दो, कि उनका बेटा जय, ठाक और देगु जैसिंके खब्से में है, और अगर उन्हें अपने बेटे की जिंदगी चाहिए, तो वो फॉरन मोती डूंगरी पहुच जाएं, और मैं, मैं ठाकुर साब के आ जाता हूं, उनसे कहता हूं कि उनकी बेटी दुर्गा सेंगर के कब समय है, अपनी बेटी की जान बचाने के लिए वो भी मोती डूंगरी पहुच जाएंगे, बस फिर क्या है, दुश्मने की आग में जल रहे दोनों ठाकुर आपस में लड़कर मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, इसकी लाश को उसके रास्ते में फैंक देना, जवान बेटे की लाश को देखकर बूड़े बाप की रगों में लड़ने का जोश चाक जाएगा, उस जलील की यहमत, उसकंबक को मालुम नहीं कि उसने हरी सिंग सेंगर को ललका रहा है, ठाकुर साब, ठाकुर साब, ठाकु सिंगर ने कहला बेजा है कि अगर आप में अपनी बेटी को बचाने की हिम्मत है, तो मोती ढूंगरी पहुंचाएगे, जाए ठाकुर साब, जाएगे जलील, मक्कार, लगता है तेरी मौत मेरे हाथों लिखी है सिंगर जब इसको मारना ही है तो इसे होस में क्यों ला रहे हो हम कभीले वाले बेहोस आदमी की हत्या नहीं करते हैं घड़ी निकलती जा रही है और यह होस में ही नहीं आ रहा नवस तो बराबर चल रही है रुक जाओ तुर्गा को अपने खब्जे में करके तू और तेरा बेटा दोनों मिलकर भी मेरी हिम्मत पस्त नहीं कर सकते आज मैं तुम दोनों को मौत के घाड उतार दूँगा चर्गा चर्गा हले कर दोनों मिलकर अज़ा एक obl groups बिस्ता बिस्ता को, को को मै, हु मै आच जच मालिक मैं कोई कोई सबूत नी छोड़ता तादी कहा है उन्हें सिंगर के आदमों ने खेर लिया है चलो यहां से एक बार तुने हमारी चान बख्षी थी आज हम भी निहत्य परवार ने करेंगे ले नहीं नहीं इससे पहले कि आप एक दूसरे की जान ले ले इस हत्यार इससे सारी सचाई जान लीचे बोल कमीन है बोल चारे फसाद की जड़ हम नहीं है मैंने भावन सिंग के कहने पहने है हाँ विशाल की मौत का जिम्मेदार मैं हूँ मेरे ही कहने पे चांगा ने ठाकुर साब पे हमला किया ताकि आन मोके पे मैं उन्हें बचा सकूँ और वो खुश होकर मेरी शादी दुर्गा के साथ कर दें मैंने दुर्गा के दिल में जै के खिलाफ नफरत पैदा करना चाही ताकि वो वो मुझसे मौपत करने लगे मेरा रासवाश हो गया तो क्या हुआ दुर्गा अभी भी मेरे कबजे में है और मैंसे हसे लेके जा रहा हूँ अगर किसी ने मेरे पीछे आने की कोशिश की तो दुर्गा की मौत का जिमेदार वो खुद होगा झाल चाल चाल चुर्गा मुझस चाल चाल पर वुछण आअ उः झाल बश्क चाल Ah! हाा! हा! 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 सदास। हागनों झाल ुटूू।